नमस्कार, मैं हूं Abhay kumar. आप देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम Bihar Samachar. Bihar Samachar में खबरें बिहार की, बातें बिहार की, देश दुनिया की तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी है। Bihar Samachar में हम खबर लेते हैं सत्ता के गलियारों से, पंचायत के गलियों से और गांव के चौपालों से, जो आपको रखता है अपडेट। तो Bihar Samachar में हम पहली खबर ले रहे हैं मौसम विभाग से। बिहार समेत बिहार के कई जिलों जिले घने कोहरे के चपेट में है, अभी राहत मिलने की उम्मीद नहीं है और अभी 31 जनवरी तक बताया जा रहा है कि कोहरे से निजात मिलेगा, लेकिन 30 और 3 फरवरी को आएगा पश्चिमी विक्षोभ, 6 फरवरी से फिर बढ़ जाएगी ठंड। तो फिलहाल अभी बिहार में घने कोहरे का असर रहेगा और मौसम के मार झेलना पड़ेगा, शीतलहर के चपेट में रहेगा पूरा बिहार। और इधर पूरा बिहार जब शीतलहर के चपेट में रहेगा तो पटना राजधानी गर्म रहेगी, क्योंकि वार्ड सदस्य आज से धरना पर बैठने वाले हैं। वार्ड सदस्य पटना में अपने अधिकारों को लेकर घमासान करेंगे, फिर अपनी मांगों को रखेंगे। इस खबर को हम और आगे देखेंगे। वहीं आंगनवाड़ी सेविका सहायिका के हवाले से कौन सी खबर आ रही है और सरकार बनने के बाद क्या है परिस्थिति, Lalu Yadav को क्यों गुजरना पड़ रहा है कठिन परीक्षा से, इन सारी चीजों पर हम नजर डालेंगे। तो आप नजर डालते हैं कि सरकार बदलते ही Lalu Yadav पर एक्शन, ईडी ने पूछताछ किया है। 9 घंटे तक Lalu Yadav को बैठाए रखा। Nitish Kumar से पशुपतिनाथ और उनके मांझी और सम्राट चौधरी मिले हैं मंत्रिमंडल के बंटवारे के लेके। लेकिन इधर Lalu Yadav के लेकर जो बड़ी खबर आ रही है वह खबर आ रही है कि बिहार सरकार से बाहर होने के बाद ही सोमवार को Lalu Yadav पर एक्शन हुआ। Lalu Yadav से पटना के ईडी ऑफिस में 9 घंटे तक पूछताछ करती रही। इधर ऑफिस के बाहर हंगामा भी होते रहा और जो सवाल पूछे गए हैं Lalu Yadav से, प्रमुख रूप से है नदी <clears throat> नौकरी के बदले जमीन का कंसेप्ट क्यों आया, हृदय नारायण चौधरी से संपर्क कैसे हुआ और दानापुर में 12 से अधिक लोगों को जमीन के बदले नौकरी दी, आपका क्या कहना है। तो Lalu Yadav इस सारे सवालों का जवाब यस और नो में देते रहे। और Lalu Yadav सुबह 11 बजे Lalu Yadav सुबह ग्यारह बजे बेटी मीसा के साथ पहुंचे थे। लालू को छोड़कर मीसा भारती ईडी दफ्तर के सामने दादी जी के मंदिर में पूजा करने चली गई। मीसा ने लालू के लिए ईडी ऑफिस में खाना पहुंचाया और दो बार दवा भी पहुंचाई। हालांकि मीसा भारती का जैसा आरोप है कि उन्हें दवा पहुंचाने से भी रोका गया और सीआरपीएफ के जवानों से कहा कि पापा से मिलने दीजिए, फिर नारेबाजी कर रहे समर्थकों को चुप कराया, कहा शांत रहिए नहीं तो ये लोग और समय लगाएंगे। तो सरकार से बाहर होते ही Lalu Yadav की मुश्किलें बढ़ रही है। और इधर Nitish Kumar से मिले हैं सरकार के घटक दल के नेता सम्राट चौधरी, जीतन राम मांझी और पशुपति पारसनाथ, और सीट के बंटवारे पर बात किए हैं कि मंत्रिमंडल में सीट का विभाग के बंटवारे पर बात किए हैं और विभाग के बंटवारे को लेकर दोनों में चर्चा हुई, लेकिन जब पशुपति पारसनाथ से सवाल पूछा गया तो उन्होंने टाल दिया। हालांकि इशारों इशारों में चिराग पासवान के लिए कहा है, मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है। और बिहार में एनडीए की सरकार बनने के बाद से आरजेडी के खिलाफ पहला एक्शन शुरू हो गया है। विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी को हटाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। बीजेपी नेता नंदकिशोर यादव ने विधानसभा सचिव को अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस थमा दिया है। अगर अवध बिहारी अवध बिहारी चौधरी अगर इस्तीफा नहीं देते हैं तो उन्हें बहुमत के द्वारा हटाया जाएगा। फिलहाल ये सदन की स्थिति है, एनडीए के पास 128 सदस्य हैं, जबकि महागठबंधन के पास 114 सदस्य हैं और ऐसी परिस्थिति में इनको इनका हटना तय माना जा रहा है। उधर सम्राट चौधरी ने बयान दिया अपने मुरेठा को लेकर। मुरेठा को लेकर सम्राट चौधरी ने कहा है कि इस मुरेठा को हम अब अयोध्या में प्रवाहित करेंगे और साथ ही में मुंडन करा के श्री राम जी के चरणों में समर्पित कर देंगे, अर्पित कर देंगे। हम आपको बता दें कि सम्राट चौधरी ने कहा था कि मुख्य अगर Nitish Kumar को जब तक मैं मुख्यमंत्री के पद से नहीं हटाया तब तक यह मुरेठा नहीं खोलूंगा। इस पर उनसे सवाल पूछे जा रहे थे, तरह तरह के मीम भी बन रहे थे। तो सम्राट चौधरी ने कहा कि पार्टी हमारी माँ है और माँ के आदेश आदेश का मैं <clears throat> आदेश का मैं पालन करूंगा और अब मैं इस मुरेठा को अयोध्या में खोलूंगा और मुंडन कराकर राम जी के चरणों में अर्पित कर दूंगा। और वहीं इस रोहिणी आचार्य ने Tejasvi Yadav के लिए एक ट्वीट किया है, बिहार Tejasvi Yadav के साथ है। माफ़ कीजिएगा, यह एक्स पे एक्स पे लिखा है, सोशल मीडिया एक्स पे, कि बिहार Tejasvi Yadav के साथ है। और मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने पीएम नरेंद्र मोदी के प्रति आभार प्रकट किया है, आभार प्रकट किया है। और इसी से जुड़े यह खबर यह भी है कि 4 फरवरी को बेतिया में दिखेंगे साथ साथ पीएम और सीएम Nitish Kumar, मतलब पीएम मोदी और Nitish Kumar. और इधर सरकार बदलते ही राजद मंत्रियों का, महागठबंधन के मंत्रियों का नेम प्लेट उखड़ने लगे हैं। Tejasvi Yadav ने भी अपने नेम प्लेट को ढक दिया है। और सरकार, नई सरकार में पहली बैठक हुई है कैबिनेट के, चार एजेंडों पर मुहर लगा है। पहली बैठक में चार एजेंडों पर मुहर लगा है और अभी बाद में मंत्रिमंडल विस्तार होने के बाद और निर्णय लिए जाएंगे। और वहीं राहुल गांधी किशनगंज में दौरा किया, किशनगंज में यात्रा किया और नीतीश पर एक शब्द भी नहीं बोले। और इधर बिहार घने कोहरे के चपेट में है और इसी कारण धूप सेक रहे छह लोगों की मौत हो गई। पालीगंज से खबर आ रही है कि सड़क किनारे धूप से सेक रहे छह लोगों को ट्रक ने रौंद दिया और छह लोगों की मौत हो गई है। तो यह जो खबर निकल कर सामने आ रही थी, यह प्रमुख खबरें हैं। अब खबरों की अगर बात करें तो आज ही वार्ड सदस्य लोग पटना में प्रदर्शन करने वाले हैं अपने नौ सूत्री मांगों को लेकर। अब वार्ड सदस्यों का हौसला बुलंद इसलिए भी है कि सम्राट चौधरी ने जब पंचायती राज मंत्री थे तो उन्होंने वार्ड सदस्यों के लिए बहुत सारे वादे किए थे, बहुत सब्ज वाग दिखाए थे और अपने नौ सूत्री मांगों को लेकर, जिसमें शामिल है मानदेय और सुरक्षा और पंचायती राज में जो पंचायतों में जो काम होता है उससे कुल में साठ प्रतिशत की हिस्सेदारी, और इन मांगों को लेकर वार्ड सदस्य लगातार तो संघर्ष कर ही रहे हैं, लेकिन अभी लोहा गर्म देखकर आज से पटना में धरना पर बैठ जाएंगे। और इधर पटना में सेवा नियमित करने की मांग को लेकर कार्यपालक सहायकों ने भी धरना दिया है। बिहार अभियंत्रण सेवा संघ के कार्यकारिणी के लिए तीन चुनाव पदाधिकारी को चयनित किया गया है। इधर बिहार राज्य कार्यपालक सहायक सेवा संघ गोप गुट के आह्वान पर पर हजारों कार्यपालक सहायकों ने गर्दनी बाग में धरना दिया है। उन्होंने सेवा संवर्ग गठन कर कार्यपालक सहायकों की सेवा नियमित करने, न्यूनतम योग्यता मैट्रिक से इंटरमीडिएट करने समेत सात सूत्री मांगे उठाई है। तो यह बहुत बड़ा अपडेट यह आ रही है कि जहां एक तरफ वार्ड सदस्य अब पटना में आंदोलन करेंगे, तो अभी वहीं कार्यपालक सहायकों ने भी धरना दिया है। और इधर अगर हम बात करें तो बुजुर्गों की विशेष ओपीडी सेवा बंद है पीएमसीएच में, और यहाँ आरक्षित पद पर सामान्य वर्ग की भर्ती नहीं कर सकती है सरकार, यूजीसी मसौदे पर शिक्षा मंत्रालय की सफाई दिया गया है। और दो लाख का नक्सली गिरफ्तार, ट्रेन पर हमला कांड में था फरार। और अगर हम बात करें बिहार से जुड़े अन्य खबरों पर, तो बिहार से जुड़ी तमाम तरह की खबरें अभी आ रही है, जिसमें आंगनवाड़ी सेविका सहायिका के हवाले से भी खबर आ रही है। आंगनवाड़ी सेविका सहायिका भी आंदोलन के मन बना रही है। उन्होंने कहा है कि जो मेरा मानदेय बढ़ाया गया है वो ऊँट के मुंह में जीरा का फोरन के बराबर है और इससे हमारा गुजारा नहीं चलने वाला है। चूँकि अब डबल इंजन की सरकार है तो इनका मानदेय को फिर से रिवाइज किया जाए, रिवाइज करने की ज़रूरत है। और वहीं मुख्यमंत्री Nitish Kumar पलटी मार की बदनामी झेलते हुए भी अगर मुख्यमंत्री पद पर बने हुए भी हैं और पलटी मार की बदनामी झेल रहे हैं तो ऐसा निर्णय क्यों लिया? तो उस पर जो सामने जो बातें आ रही है, तेजस्वी को सीएम बनाने के लिए दबाव था उन पर और आईएनडीआईए गठबंधन में तवज्जो नहीं मिल रहा था, यह ज़्यादा वजह बनी है। और कैबिनेट के पटना में छठ रखो के बात हो गई, आरजेडी विधानसभा अध्यक्ष के जरिए खेल करेगा। अब एनडीए में नीति आरजेडी जो है से विधानसभा अध्यक्ष के जरिए खेल करेगा। एनडीए की नीतीश सरकार में कितने पावरफुल हैं तेजस्वी के विधानसभा अध्यक्ष, यह तय होगा। महागठबंधन तोड़कर Nitish Kumar एनडीए में शामिल होकर नई सरकार तो बना ली है। इस पर सीएम नीतीश के डिप्टी रहे Tejasvi Yadav ने कहा है कि असली खेला अभी बाकी है, मैं जो कहता हूं वो करता हूं। अब विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी का रोल अहम हो गया है और चौधरी आरजेडी के विधायक हैं और लालू प्रसाद यादव के खास माने जाते हैं। एनडीए चाहता है कि चौधरी से बगैर विवाद के इस्तीफा ले लिया जाए, लेकिन Lalu Yadav ने पहले ही साफ कर दिया था। आपने बयान सुना होगा, Lalu Yadav ने कहा था कि कोई भी मंत्री या कोई भी किसी भी पद पर हैं तो इस्तीफा देने की जरूरत नहीं है। तो मंत्री का तो पद स्वतः समाप्त हो गया, लेकिन विधानसभा अध्यक्ष एक संवैधानिक पद है जो विधायकों द्वारा चुना गया है, तो इन्हें विधायक ही हटा सकते हैं। संविधान के जानकार यह भी बताते हैं कि विधानसभा अध्यक्ष को हटाने के लिए चौदह दिन पहले नोटिस देना होगा। भारत के संविधान अनुच्छेद एक सौ उनासी के तहत उन्हें चौदह दिन पहले कोई सदस्य नोटिस देगा और कम से कम अड़तीस सदस्य खड़े होकर कहेंगे कि यह मोशन सही है। तो केला बिगाड़ने की ताकत रखते हैं। तो यह जैसा कहा जा रहा है कि जदयू से भी भीतरघात हो सकता है और Tejasvi Yadav खेला कर सकते हैं।
तो ये खबरें जो निकल कर सामने आ रही हैं वह बहुत ही चौंकाने वाला है। और इधर सदर अस्पताल में जल्द मिलेगा ब्लड कंपोनेंट की सुविधा, एक यूनिट से चार लोगों की जान बचेगी, यह काम की खबर है। रेलवे की पाठशाला में शिक्षित हो रहे हैं कचरा चुनने वाले बच्चे, यह पॉजिटिव स्टोरी है। तो दोस्तों आज दिन भर नजर बनाए रखिएगा, ward sadadya खेला कर सकते हैं। और वहीं बीपीएससी टीचर परीक्षा के भी खबर सामने निकल कर आ रही है कि एक लाख पर भर एक लाख से ज़्यादा सीटों पर बीपीएससी पार्ट थ्री की परीक्षा होगी। वहीं नियोजित शिक्षकों के लिए भी अब नए गाइडलाइन बनाए जा रहे हैं, उनके सक्षमता परीक्षा को लेकर, तबादला को लेकर और जो जिले का चयन को लेकर। जिला अब नहीं रहेगा, अब उन्हें तीन प्रखंड का ही चयन करना है। तो नियोजित शिक्षकों के लिए नया मसौदा तैयार होने वाला है और जल्द ही जब मंत्रिमंडल का विस्तार होगा तो इस पर निर्णय लिया जा सकता है। तो दोस्तों यह थी वो तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी था। और इसी तरह से खबरों के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले बुलेटिन में। जय हिंद, वंदे मातरम।